हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कॉमिक फ़ैन पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं डोगा का एक रोमांचक comics रेस। संजय गुप्ता पेश करते हैं रेस। मुंबई की अपराध से भरी अंधेरी गलियों में उजाले की किरण हर वक्त वज्रपात की तरह कौंधती रहती है। मारो, इतना मारो कि पाँव से लेकर कंधों तक हड्डियों में सिर्फ और सिर्फ फ्रैक्चर ही नजर आए और जिस्म में टाँके ही टाँके। ठाक ठाक, आहा। लो जिस्म हाजिर है। तड़ाक, डोगा का जिस्म। हाँ, डोगा का जिस्म पाँवों से कंधों तक हाजिर है। जो हड्डी तोड़ सको तोड़ दो, जिस्म को जहाँ से फाड़ सको फाड़ दो, ताकि जिस्म में टाँके ही टाँके नजर आए। लेकिन सिर्फ एक बात याद रखना, अपने जिस्म और अपनी हड्डियों को मुझसे बचाना, क्योंकि अगर वो मेरे हाथ व पाँव छू गई तो तड़ाक, आह, धड़ धाड़। हर शरीर ऐसी ही आवाज़ पैदा करेगा, ढाक। जब शरीर आवाज़ पैदा करता है तो दर्द होता है, और जब दर्द होता है तो मुंह से भैंसे की तरह डकार निकलती है। देखो ऐसे, आह आह। तुम लोगों के मुंह से ये चीखें अब भी निकलेंगी और तब भी भटाक, आह, जब डॉक्टर तुम्हारे फ्रैक्चरों पर प्लास्टर करेगा या घावों पर टाँके बांधेगा। धड़, आह। फिलहाल तो डोगा की गर्दन पर गांठ बांध दी गई थी। गांठ कसकर बांधियो रमैया। ओह भागो, डोगा ने आकर सब गड़बड़ कर दिया। शुक्र करो मेरा दिमाग काम कर गया और मैंने अपनी पैंट उतारकर डोगा के सिर पर लपेट दी, वरना वो हमें मार मार कर सुअर बना देता। पैंट तो ढक दी पर जिप बंद नहीं करी, जहाँ से तुम मुझे भागते हुए दिखाई पड़ रहे हो। पर वो भागकर मोड़ पार कर चुके हैं, अब गोली चलाने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, खामखा हल्ला ही होगा। क्या तुम उन्हें जानते हो? हाँ डोगा, मेरा नाम रोमी है और ये रोकी और उसके दोस्त थे। ये कभी मेरे क्लास फेलो थे। रोकी पिछले चार सालों से मोटरसाइकिल चैंपियन है और ये रेस कैसे जीतता है इसका जीता जा, जागता सबूत मेरी हालत है। इस बार रोकी को मुझसे खतरा लगा, इसलिए उसने मुझे अस्पताल पहुंचाने की पूरी कोशिश की। डोगा, तुम समय पर न आ जाते तो न जाने वो लोग मेरा क्या हाल करते। मुझे सिर्फ ये बता दो कि अगली रेस कब है? दो दिन बाद डोगा, और इस बार भी रेस रोकी ही जीतेगा। दरअसल डोगा, रोकी एक लड़की पर जान छिड़कता है और वो भी रेस की दीवानी है। रोकी जब भी रेस जीतता है तो वो आकर चैंपियन को बुके देती है। रोकी चाहता है कि वो बुके सिर्फ उसे ही मिले, पर शायद इस बार वो लड़की रेस में ना आ पाए। बेचारी के साथ ट्रेजेडी हो गई। किसी टाइम ओवर हत्यारे ने उसके पूरे परिवार को ख़त्म कर डाला। डोगा, तुमने ही तो ख़त्म किया था उस हत्यारे को। तुम भी तो उस लड़की को जानते होंगे।
डोगा का स्वर पत्थर की तरह सख्त हो उठा। किसकी बात कर रहे हो? रजनी की डोगा। रजनी? ओह, घबराओ नहीं, वो लड़की बुके लेकर रेस देखने आएगी। लड़की इस बार रेस रोकी नहीं जीतेगा, लेकिन इस बार रेस रोकी नहीं जीतेगा। जान बचाने के लिए thank you Doga. रोमी की जान तो बच गई थी, लेकिन चीता की शायद नहीं बचने वाली थी। वो अपने आप को समझता क्या है? फड़ाक। हर बात की हद होती है। और इस बार तो मैंने भी ठान ली है कि उसे मुंह की खिला कर रहूंगी। हम्म, धप। क्या हो गया है? क्यों भुनभुना रही है? किससे खफा है? सूरज से भैया। भैया ये लीजिए, अगर आपको अपनी बहन की ज़रा भी परवाह है तो जल्दी से इसे भर दीजिए। ये क्या है मोनिका? मोटरसाइकिल रेस की फॉर्म। तू हिस्सा ले रही है, सूरज का क्या होगा? मैंने जो तेरी शादी के लिए पैसा इकट्ठा कर रखा है उसका क्या करूँगा? ओफो भैया, इस वक्त मजाक बिल्कुल नहीं, मेरा दिमाग ठिकाने पर नहीं है। आप बस ये फॉर्म भर के मुझे दे दे। ओ हाँ, रेस में मैं नहीं, आप हिस्सा ले रहे हैं। मैं? तेरा दिमाग सचमुच ठिकाने पर नहीं है। मैं डॉक्टर जेटली का फ़ोन करता हूँ। भैया, मुझे सूरज ने चैलेंज किया है कि इस रेस में उसे कोई नहीं हरा, हरा सकता। उसका साला मेरा मतलब आप तो बिल्कुल भी नहीं। मैं उसका ये गरूर तोड़ना चाहती हूँ और ये गरूर तभी टूटेगा जब आप न सिर्फ ये फॉर्म भर देंगे बल्कि रेस भी जीतेंगे। मैं रजनी के हाथों सूरज को बुके कभी नहीं लेने दूंगी, हरगिज नहीं। र-, रजनी? मोनिका ने उसे बुके के विषय में बताया। तो भैया आप ये फॉर्म भर रहे हैं ना? आ, हाँ हाँ, अब तुम कहती हो तो मैं यह फॉर्म भर देता हूँ। गुड, यह लो। पर वो बुक्के वाली बात सच है क्या? क्या मतलब, क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? ओके ओके, नाराज़ मत हो। चलो ये काम तो हुआ। जल्दी ही। हेलो सूरज। आओ मोनिका, तोते ने मिर्ची खा ली या नहीं? भैया के बारे में तमीज़ से बात करो सूरज। ठीक है भाई, बताओ साला रेस के लिए मान गया या नहीं? तुम नहीं सुधरोगे सूरज। वैसे भैया ने फॉर्म भर दिया है, यानी वो रेस के लिए तैयार हो गए हैं। तो फिर हॉस्पिटल में उसके नाम बेड बुक कराता हूँ। मेरा मतलब ये बनी कुछ बात। रजनी रेस की शौकीन है, ये बात जानने के बाद ही मैंने चीता को इस रेस के लिए तैयार कराने के लिए तुम्हें भेजा था। ड्रामा सफल रहा, लेकिन मैंने सुना है कि रॉकी रेस जीतने के लिए किसी भी हद तक गिर सकता है। तो फिर उसे और गिराएंगे, पर रेस नहीं जीतने देंगे। रेस तो चीता ही जीतेगा, मोटरसाइकिल की भी और ज़िंदगी की भी। काश ऐसा ही हो, क्योंकि उन दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत है। लेकिन रजनी को भी पहले की तरह ही रेस में बुके ले जाने के लिए तैयार करना होगा। फिर रेस से कुछ मिनट पहले ही, अरे चीता, तुम भी रेस में भाग ले रहे हो? अरे रजनी, तुम यहाँ? रजनी के रजनी के चेहरे पर उदासी ने डेरा सा जमाया। आना नहीं चाहती थी, पर तुम्हारी बहन की जिद ने आने पर मजबूर कर दिया।
पता नहीं क्यों चीता, अब मेरा दिल किसी काम में नहीं लगता। दिल अकेला रहना चाहता है। मैं जानता हूँ कि सुविख्यात वाली घटना ने तुम्हारे हृदय को घायल किया है, लेकिन ये ज़िंदगी की रेस है। ज़िंदगी की इस रेस के ट्रैक हैं सुख और दुख। सुख की दौड़ तो कोई भी जीत लेता है, दुख और मुश्किलों की दौड़ को जीतने वाला ही असली विजेता होता है। खुद को पीछे मत रहने दो रजनी। रेस में सिर्फ आगे देखा जाता है, निगाहें मंजिल पर रखी जाती है। अतीत में जो हुआ उसे भूल जाओ, वर्तमान में क्या हो रहा है उसे देखो। स्तब्ध खड़ी थी रजनी, बिल्कुल मूर्तिवत सी, जैसे चीता की कही बातों की गहराइयों को समझने की कोशिश कर रही हो। लेकिन उसे हर ओर अंधेरा नजर आ रहा था, उजाले की कोई किरण कहीं भी नहीं। पर फिलहाल जरूरत रेस के जीतने की थी। रॉकी रॉकी रॉकी, चीता चीता चीता। ओह, चीता की हौसला अफजाई सिर्फ एक ही शख्स कर रही है, और वह भी खुद उसकी बहन मोनिका। बेटे सूरज, रेस चीता जीतेगा। मोनिका के सामने ये डींग मारने की क्या जरूरत थी? हुन, तेरा की होगा बाबूजी। भीड़ के शोर के साथ ही तेज हो उठी थी चीता के दिल की धड़कनें भी। उधर ही घूम गई थी रॉकी की भी निगाहें। बुके पर मेरा नाम लिख दो रजनी, वो मैं ही तुमसे आकर लूँगा। चीता का हाथ उस वक्त अनायास ही एक्सीलेटर पर कस गया था। सभी के हेलमेट पर उठे हुए वाइजर नीचे हो गए। मैं डरदा रब रब करता वे मैं डरदा आए ओ रब्बा। खट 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 खट। हरी झंडी फहराए जाते ही रेस शुरू हुई। व्र्र व्र्र। सड्डा चीता भप्पा तो सबसे पीछे रह गया। ओए चीतया, एक्सीलेटर दे रहा है या बैलों की लगाम खींच रहा है? रॉकी की शैतानियाँ उसकी आंखों से लोमड़ी की तरह झांक रही थी। अरे, इसके व्हील के नट तो बड़ी जल्दी खुल गए। हा हा हा। आ ये रबड़ के टुकड़े एक विशेष रसायन युक्त है जो रेसर मोटरसाइकिल के टायरों में फंस जाएंगे और जिस भी टायर में फंसेंगे, टायर के घर्षण से होने वाली गर्मी से पिघलकर ये टायर की ट्यूब तक प्रवस्त होकर उसे पंचर कर देंगे। व्रूम। परिणाम बताने की जरूरत नहीं है। हा हा हा। आहा आहा खड़। सूरज के लिए वो पल चौंकाने वाले थे। ये क्या, एक साथ तीन मोटरसाइकिलों के टायर पंक्चर कैसे हो गए? मेरी नज़रें रॉकी पर ही थी। मैंने रॉकी को सड़क पर कुछ गिराते देखा था। जरूर ये उसकी शरारत है। चीता रॉकी को चेज कर रहा है, वो उसके साथ भी कुछ गड़बड़ करेगा। Race track stadium Rocky Rocky के शोर से गूंज रहा था। रॉकी ही जीतेगा। हा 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 व्र्र। लेकिन रजनी कुछ विचलित हो रही थी। भैया बैकअप, भैया बैकअप। रॉकी की निगाहें अब चीता पर थी। इसे रोकेगी मेरी हवा में फरफराती जैकेट, जिसके स्टिच बटन पीठ की तरफ से एक मामूली सा झटका पड़ते ही खुल जाएंगे। फर्र।
और जैकेट का वह हिस्सा फरफराता हुआ जाकर चीता के चेहरे से चिपक जाएगा। उफ, फिर जब तक वो उसे हटा पाएगा, चीता ढेर हो जाएगा। हा हा हा। मारे गए गुलफाम। मुझे चीता के लिए रुकना होगा, क्योंकि वैसे भी मुझे ये रेस नहीं जीतनी। आहा, बेचारा चीता। और हे रॉकी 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 वर्र और V for victory, Rocky Rocky Rocky. अरे उतारो उतारो। ओहो, बुके गर्ल, उतारो भाई उतारो। लाओ रजनी, मेरा बुके। ये रहा तुम्हारा बुके, चटाक। दरअसल आज मुझे पता चला कि तुम रेस कैसे जीतते हो। आज तक तुमने जितने बुके मेरे हाथों से लिए, ये तमाचा उन सब का हिसाब था। उस्ताद, तुमने उसे उसके तमाचे का जवाब क्यों नहीं दिया? देना चाहिए था। हाँ उस्ताद। चटाक। आहा, मैं भी तो मैं भी देना चाहता था, मैं भी देना चाहता था। तो तुम तड़ाक। हाँ रोकी, मैं डोगा। तेरी चालबाजियों के बारे में मैंने ही रजनी को बता बताया था। रोकी, अभी मैंने तुझसे यह कप लिया है, क्योंकि फ़िलहाल तू इस कप के लायक नहीं है। नहीं, लेकिन घबरा मत, ये कप मैं तुझे देकर जाऊंगा। कट, आहा, चट, आहा, क्योंकि इस कप को तू मुझसे जीतेगा। आहा, ये ले कप रोकी, तूने मुझसे पिटाई खाने की रेस जीती है, ये कप इसका इनाम। इसे अस्पताल पहुंचा देना। आहा, जल्दी करो कमबख्तो, जल्दी अस्पताल ले चलो मुझे। फिर जल्दी ही। आहा, अगर रेस में मोटरसाइकिल चलाकर थक ना गया होता तो डोगा को देख लेता। अरे हिम्मत थी तो रेस में जीत कर दिखाता। आहा, तभी। हाय चैंपियन। ओह, तुम सूरज। और ये तो वही बुके है जो बुके गर्ल मुझे देने वाली थी। और शायद उसे अपनी गलती का एहसास हो गया है और वो अपनी हरकत पर शर्मिंदा है। आखिर उसने मुझे बुके भिजवा ही दिया, ज़रूर माफ़ी भी मांगी होगी। चलो, मैंने उसे माफ़ कर दिया। लाओ बुके दे दो। इसे देखकर तो मेरा सारा दर्द ही छूमंतर हो गया। सॉरी रोकी भैया, तुम्हारा दर्द और बढ़ जाने वाला है, क्योंकि ये बुके रजनी के ने तुम्हारे लिए नहीं बल्कि चीता के लिए भेजा है, जो कि तुम्हारे साथ वाले बेड पर तुम्हारी ही वजह से पहुंचा है। ओह no. Oh yes. Hi Monica, कैसी तबीयत है चीता की? होश आया कि नहीं? मैंने सोचा मैं भी श्रद्धांजलि, मेरा मतलब शुभकामनाओं के फूल दे आऊं। सूरज, हेलमेट होने के बाद बावजूद चोट सिर व टांग पर लगी है। घबराओ नहीं मोनिका, प्यार के किले फतेह करने के लिए ऐसी चोटें खानी ही पड़ती है। अब मैं इस वार्ड में नहीं रहूँगा, मुझे यहाँ से ले चलो। चलो मोनिका, अब हम भी यहाँ से चलते हैं। सूरज भैया को इस हालत में छोड़कर मैं समझा करो मोनिका, चीता अकेला नहीं रहेगा, वो देखो। ओह रजनी।
आह! देखा, जैसे कुत्ता हड्डी की गंध पाकर बेचैन हो जाता है, वैसे ही चीता भी रजनी की खुशबू पाकर होश में आ गया। अच्छा रजनी, हम थोड़ी देर में आते हैं, तब तक यहीं रहना। लेकिन सिर्फ कुछ पल के लिए ही चीता होश में आया था। र, र, रज कैसे हो चीता? चीता चीता आ, हाँ। चीता पुनः बेहोशी के सागर में डूब चुका था। घबराओ नहीं, ये नींद की दवा के असर में है। सिर की चोट के दर्द से बचाने के लिए मरीज को यह इंजेक्शन देना जरूरी था, पर अब ये जल्दी ही होश में आ जाएगा। लेकिन आप इनकी कौन है? मैं दोस्त, सिर्फ दोस्त। ओ बाय the way मैं चलता हूँ, होश आ जाए तो मुझे इन्फॉर्म कर देना। और हाँ, दो एक दिन दो एक दिन तक इन्हें व्हील चेयर पर चलना होगा, जिसका इंतजाम अस्पताल में ही हो जाएगा। अस्पताल में रॉकी ने भी दूसरे वार्ड में अपना इंतजाम कर लिया था। रॉकी उस्ताद, वो बुके गर्ल अस्पताल में आई है। जब मैं तुम्हारे लिए पनीर के पकौड़े लेकर आ रहा था तो मैंने उसे देखा था। क्या? बुके गर्ल? ओहो, वो ज़रूर मुझसे ही मिलने आई होगी। मन नहीं माना होगा, आखिर उसके दिल में मेरे लिए प्यार जाग ही गया। टोनी, उसे मेरे इस नए वार्ड का पता नहीं होगा। मुझे वहाँ ले चल, वरना पूरे अस्पताल में मुझे ढूंढते ढूंढते उसके पाँव में कहीं छाले ना पड़ जाए। रोकी, लेटे रहो, ये क्या कर रहे हो? जख्मों के टाँके खुल जाएंगे। अगर नहीं उठा तो दिल के जख्मों के टाँके बंद नहीं होंगे। छोड़ दो मुझे। नहीं नहीं, छोड़ना मत, नहीं तो गिर जाऊंगा। और रॉकी के लिए वो पल ठीक ऐसे ही थे मानो अचानक ज्वालामुखी को बिल्कुल सामने ही फटते देख लिया हो। रॉकी उस्ताद, ये तो चीता को व्हील चेयर पर शायद गार्डन में सैर कराने ले जा रही है। नहीं, ये नहीं हो सकता। उसे गलती लग गई है, शायद वो चीता को रॉकी समझ रही है। टोनी, तू उसे जाकर बता दे कि वो जिसे व्हील चेयर पर बैठाकर ले जा रही है वो रॉकी नहीं, चीता है। गलती तेरे दिमाग को लग रही है रॉकी, वो चीता को ही घुमाने ले जा रही है। नहीं, मैं ये सीन नहीं देख सकता, मैं अपना सिर फोड़ लूँगा। तो फिर यह रहा खंबा, इसे पहचान लो दोस्तों। इस लड़की ने मुझे बहुत यातना दी है। अगर मैंने भी इसे इसी व्हील चेयर पर ना बैठाया तो मेरा भी नाम रॉकी नहीं। धाड़ धाड़ धाड़। अब मैं इसे बुके गर्ल से व्हील चेयर गर्ल बना दूंगा। उस्ताद बस करो, कहीं खंबा ना टूट जाए। क्रमशः यह खंबा भले ही टूट जाए, पर वैसा कभी नहीं होगा जैसा रॉकी चाहता है, क्योंकि हर मोड़ पर खड़ा है डोगा। जी हाँ, यही नाम है चीता व रजनी के भावनात्मक संबंधों व डोगा के एक्शन की गर्मी से गरमाए कॉमिक का। पढ़ना ना भूले इसका अगला भाग। किसी की गर्दन काट कर बच नहीं पाओगे, क्योंकि हर मोड़ पर खड़ा है डोगा। rajcomics में रात के रक्षक डोगा का रोमांचक कॉमिक।
चलिए दोस्तों, इस भाग में इतना ही। मिलते हैं इसी comics के अगले भाग हर मोड़ पर खड़ा है डोगा में। तब तक के लिए धन्यवाद।